दैनिक यति राशिफल में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं यतिवर्य कुमार विजय आज आपको इस वीडियो में आज के दिन का पंचांग और बारह राशि का राशिफल बताऊंगा। और रोज़ाना की तरह राशिफल के बीच में आज यति वाणी के अंदर मैं आपको पांच उपाय बताऊंगा जो आपको आज रविवार के दिन कर लेना चाहिए, या कभी और ऐसा मौका हो कि आपको ज़रूरत पड़े तो उस समय भी यह उपाय आप कर सकते हैं। इसके अलावा मैं आपसे अनुरोध करना चाहता हूं कि अगर आप मेरे चैनल के नए दर्शक हैं या पुराने दर्शक हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल बटन दबाकर सबसे पहले इसको सब्सक्राइब करें और पास में लगे घंटी के बटन को भी दबाएं, ताकि जैसे ही मेरा कोई नया वीडियो पोस्ट हो तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप उसको सबसे पहले देख सकें। मैं जो यतिवाणी के अंदर उपाय बताया करता हूँ यह आप लोगों के सुझावों के आधार पर तय करता हूँ और आप लोगों के सुझाव और आपकी आवश्यकताओं को ध्यान में रखकर ही आपको उपाय बताया करता हूँ। यह उपाय सारे आप सबके लिए बहुत उपयोगी सिद्ध होते हैं। यह लोगों ने मेरे को बताया भी है और मैं यह भी मानता हूँ कि जो मैं उपाय बताता हूँ वह सरल और बिना पैसे का जैसा ही उपाय होता है, जो आसानी से किया जा सकता है, बिना खर्चे का होता है। तो सबको यह उपाय बहुत पसंद आते हैं और साथ ही वापस मेरे को जो समाचार मिलते हैं करने के बाद में कि भाई यहाँ थोड़ा लाभ मिल रहा है, कैसे हो रहा है कैसे नहीं, तो इससे भी मेरे को बहुत खुशी और ऐसा होता है कि भाई मैं जो मेहनत कर रहा हूँ वह आप लोगों के लिए उपयोगी सिद्ध हो रही है, काम आ रही है। तो आप मेरा यह वीडियो देखकर और आगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें, लाइक भी करें, ताकि यह जो मैं उपाय बताता हूँ वह किसी और के भी ज़रूरत पड़ने पर काम आ सके। तो इन सब बातों पर मैं राशिफल के बीच में आपसे बात करूंगा। अभी इस समय सबसे पहले देखते हैं आज के दिन का पंचांग क्या है। आज दिनांक 24 मार्च 2019 रविवार का दिन, चैत्र मास कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि रात आठ बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगी। उसके बाद में पंचमी तिथि शुरू होगी। स्वाति नक्षत्र सुबह सात बजकर बयालीस मिनट तक रहेगा। उसके बाद में विशाखा नक्षत्र शुरू होगा। चंद्रमा मध्य रात्रि एक बजकर नौ मिनट तक तुला राशि में रहेगा। उसके बाद में वृश्चिक राशि के अंदर प्रवेश करेगा। आज का राहुकाल शाम को पाँच बजकर सोलह मिनट से छः बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त दोपहर को बारह बजकर बीस मिनट से एक बजकर नौ मिनट तक रहेगा। जोधपुर के समय के अनुसार सूर्योदय सुबह छः बजकर बयालीस मिनट पर होगा और सूर्यास्त शाम को छः बजकर सैंतालीस मिनट तक छः बजकर सैंतालीस मिनट पर होगा। चंद्रोदय रात को दस बजकर चौबीस मिनट पर होगा और चंद्रास्त सुबह नौ बजकर पाँच मिनट पर होगा। यह जो आज मैंने समय बताया है, चंद्रास्त का सुबह नौ बजकर पाँच मिनट पर, यह जो कल चंद्र उदय हुआ था रात को, उसका जो अस्त है वो समय वह मैंने बताया है। आज रविवार के दिन पश्चिम दिशा के अंदर दिशाशूल रहता है, इसलिए अगर ज़्यादा ज़रूरी ना हो तो आज के दिन पश्चिम दिशा की यात्रा को टालना ठीक रहेगा। यह था आज के दिन का पंचांग। और अब मैं आपको बारह राशि का राशिफल बता देता हूँ कि आज बारह राशि वालों का दिन कैसा बीतेगा, आज उनका राशिफल क्या है। तो सबसे पहले देखते हैं मेष राशि। मेष राशि के लिए आज का दिन प्रेम, प्यार और रोमांच से भरपूर रहेगा। आपका पुराना प्रेम संबंध मजबूत होगा या आज आपको पुराना प्रेमी मिलेगा। किसी भीड़ भाड़ की जगह पर प्रेमी प्रेमिका के साथ आप घूमने फिरने जा सकते हैं। हास प्रयास, मौज मस्ती, मीठी नोक झोंक वाला दिन है आज आपका, इसका फुल आप एंजॉय करें। अब देखते हैं वृषभ राशि। वृषभ राशि के लिए आज का दिन थोड़ा सा सुस्ती और आलस से भरा है। कुछ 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 समय में आपको बार बार कोई ना कोई चिंता या परेशानी करने वाला कोई ना मुद्दा सामने आता रहेगा और जाता रहेगा। इसलिए आप किसी एक बात को चिंता के रूप में गंभीरता से न लें। कर्ज लिया है तो आज चुकाने के प्रयास करेंगे तो यह अच्छा रहेगा। पुराने सामान या वस्तु से काम चलाना पड़ेगा आज, या फिर किसी गांव खेड़े में या सुनसान स्थान में जाने का मौका मिलने वाला है या मिल सकता है। अब देखते हैं मिथुन राशि। मिथुन राशि के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। काम आपके जो है वह समय पर पूरे हो जाने से राहत अनुभव करेंगे। अभी आप किसी ऐसे नए आय के रास्ते पर विचार कर रहे होंगे कि आसानी से कैसे बढ़ाया जा जा सकता है। तो अब आपको ज़्यादा इंतज़ार और सोच विचार करने की ज़रूरत नहीं है। समय अब आपका धीरे धीरे सुधरता जा रहा है और आगे भी समय में दो तीन दिन बाद में और ज़्यादा अच्छा सुधार हो जाएगा और आपके आय के रास्ते भी खुलेंगे। अब देखते हैं कर्क राशि। कर्क राशि के लिए आज का दिन कोई ख़ास तो नहीं लग रहा है, लेकिन प्रयासों का जो फल आपको है वह ज़रूर मिलने वाला है। आमदनी अठन्नी और खर्चा रुपया वाली स्कीमें आज आपके दिमाग में आएगी। आज आपके काम में बॉस कमियां निकाल सकता है या फिर घर के काम में या अन्य किसी और जगह पर जहां आप काम करते हैं किसी के साथ में, वहां आपके काम में कमियां ही दिखाने के, दिखाने का प्रयास किया जाएगा। आप शांत रहें और हर माहौल को आप बुद्धिमानी से सुलझा लें या उनका सामना कर लें। अब देखते हैं सिंह राशि। सिंह राशि के लिए आज का दिन शुभ और आनंददायक है। आप हमेशा से तेज़ी से और बुद्धिमत्तापूर्ण कार्य करने में विश्वास करते हैं और आज भी आपकी परीक्षा ही समझकर काम करेंगे तो कोई बड़ा लाभ मिलने की या काम बन जाने की खुशी आपको ज़रूर मिलेगी। आज आपके यात्रा के योग भी बने हुए हैं। अब देखते हैं कन्या राशि। कन्या राशि के लिए आज किसी न किसी प्रकार से अपना काम बनाने की उतावली रहेगी दिमाग में। जब आप सबको साथ लेकर काम करने की सोचते हैं तो कोई ना कोई बाधा आती है। आज आप शायद सोचकर ही काम में हाथ डालेंगे और जब काम शुरू करेंगे तो आज उसको आप पूरा करके ही दम लेंगे। अब देखते हैं तुला राशि। तुला राशि के लिए आज का दिन शानदार है, उपलब्धि कारक भी है। अचानक कोई शुभ संदेश या धन मिलने से आपकी खुशी बढ़ेगी। नए काम शुरू करने में आपको सफलता मिलेगी। आधुनिक उपकरणों के उपयोग का मौका मिलेगा। वाहन या कुछ ऐश्वर्य सुख मिलने के आज आपको प्रबल योग बने हुए हैं। अब देखते हैं वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के लिए आज का दिन शुभ फल देने वाला नहीं लग रहा है। एक तो अशुभ स्थान का चंद्रमा है और दूसरा आपके लिए अभी किसी ऐसे काम में उलझना ठीक नहीं जिसमें आपको पहले से पता है कि आगे चलकर मुश्किलों का सामना करना करना पड़ सकता है या मुश्किलें बढ़ सकती है। अगर आप कहीं पैसा लगाना चाहते हैं तो वह पैसा भी डूब सकता है। परिवार का साथ सहयोग भी मिलना आज आपके लिए मुश्किल रहेगा। अब देखते हैं धनु राशि। धनु राशि के लिए दिन पक्ष के गोचर वाला बना रहेगा, इसलिए आपके सभी काम आगे बढ़ेंगे और पूरे होंगे। लाभ की स्थिति बनी हुई है तो आज जिस काम में भी आप हाथ डालेंगे उसमें सफलता मिल जाएगी। किसी नए लोगों के ग्रुप से आज संपर्क बढ़ेगा। शादी, विवाह या संतान के संबंध में कुछ अच्छे समाचार मिलेंगे। अब देखते हैं मकर राशि। मकर राशि के लिए आज का दिन आज का दिन कुछ ऐसे सरकारी कार्यों में सफलता का पाने का है जिसमें पिछले दिनों आपने मेहनत की लेकिन वह काम पूरे नहीं कर पाए थे। अब आज फिर से वह काम शुरू करें, जल्दी ही आपको सफलता मिल जाएगी। धीमे धीमे ही सही मगर लगातार आपकी स्थिति अब मजबूत होती जाएगी। अब जैसा कि मैंने आपको कहा था कि राशिफल के बीच में यतिवाणी के अंदर आज मैं आपको पांच छोटे-छोटे उपाय बताऊंगा। यह आप रविवार को कर सकते हैं या आवश्यकता के अनुसार किसी भी दिन आप इसको कर सकते हैं।
जो पांच उपाय है वह हमारे जीवन से जुड़े सभी अहम मुद्दों पर मैंने यह उपाय आपको बताने के लिए सोचा और बता रहा हूँ, क्योंकि ज़्यादातर इन्हीं पांच मुद्दों पर आदमी को समस्याओं का सामना करना पड़ता है। तो इन मुद्दों पर ही आज मैं चर्चा करूंगा। आप इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखें, समझें और अगर आपको ज़रूरत हो और आवश्यकता महसूस होती हो कि इस संदर्भ में जो मैं बता रहा हूँ कोई समस्या आ रही है, तो आप यह प्रयोग या उपाय आप ज़रूर करके देखें, आपको इससे लाभ होगा। व्यापार करना एक अलग बात है और व्यापार के अंदर सफलता पाना एक अलग बात होती है। व्यापार भी मेहनत मांगता है, व्यापार मेहनत से ही फलता फूलता है और व्यापार जो अगर फलता फूलता है तो उसके पीछे कोई न कोई मेहनत का छुपा हुआ परिणाम भी रहता है। यदि आपको व्यापार स्थल पर भी किसी प्रकार की समस्या है तो उसके निवारण हेतु व्यापार स्थल पर श्वेत जो ये आंकड़े के गणपति होते हैं, श्वेत सफ़ेद आंकड़ा का गणपति होते हैं, उनको और एकाक्षी श्रीफल को आप वहाँ पर व्यापार स्थान में स्थापित कर दें तो इससे आपको क्या होने वाला है कि अगर आपका व्यापार या तो पहले काफ़ी समय से, महीनों से या वर्षों से बंद पड़ा है, आप उसको वापस शुरू करना चाहते हैं उसी स्थान पर, तो यह प्रयोग करें। या फिर ऐसी स्थिति आ गई है कि अब आपको अपना व्यापार कुछ ही समय में बंद करना पड़ेगा क्योंकि समस्याओं बढ़ती जा रही है और समस्याएं ख़त्म नहीं हो रही है, तो ऐसे में आप अपने व्यापार स्थान पर सफ़ेद आंकड़े के गणपति और एकाक्षी श्रीफल की स्थापना करें। विधिवत रूप से करवा लेवें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा और नियमित रूप से फिर उनका धूप है, दीप है आदि से पूजन करें और रविवार को या जिस दिन आप स्थापना करते हैं कोई दिन एक तय करें सप्ताह के अंदर, आप वहाँ पर भोग भी लगाएं, प्रसाद उनको करें। और अगर रोज़ाना करते हैं तो अच्छी बात है, नहीं तो सप्ताह में एक बार, और विशेषकर होली, दिवाली, अमावस और पूर्णिमा या और कोई विशेष खास दिन वहाँ पर भोग ज़रूर लगाएं। आपका जो व्यापारिक समस्या है जो बंद होने के कगार पर है या बंद पहले से पड़ा है, तो वह सफ़ेद आंकड़े के गणपति की स्थापना और एकाक्षी श्रीफल की स्थापना करने के बाद में आप वहाँ पर भी जो बंद पड़ा है व्यापार पुनः शुरू कर सकते हैं। वह व्यापार आपका आगे चलकर लाभदायक ही सिद्ध होगा। अगर आपके घर में कलह समाप्त नहीं हो रही है और आपस में मतभेद बढ़ते जा रहे हैं, कलेश बढ़ता जा रहा है और विचारधाराओं की जो असमानता है उसमें बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी हो रही है, तो रोज़ाना सवेरे जाग कर अपने स्वर को देखना चाहिए।
बाएं नाक के बाएं स्वर से जागने पर फ़ौरन बिस्तर छोड़कर अपने काम में लग जाना चाहिए। यानी कि जो मैं उपाय बता रहा हूँ वह घर के कलेश समाप्त करने के लिए उपाय बता रहा हूँ। नाक के बाएं स्वर से जागने पर आप तुरंत अपना बिस्तर छोड़कर काम पर लग जाएं। अगर नाक का जो दाहिना दाहिना नाक है वह अगर स्वर चल रहा हो तो आप बगल के नीचे तकिया लगाकर दोबारा सोने का क्रम करें या सो जाएं कुछ दिन के, कुछ देर के लिए, और थोड़ी देर बाद जब बायां स्वर चालू हो जाए तो आप उठकर अपने नित्य कर्म पर लग जाएं। बाएं स्वर से उठकर बिस्तर छोड़ने से पूरे दिन घर में आपके शांति बनी रहेगी। इसी प्रकार से कई कई परिवारों के अंदर रोग इस प्रकार से घर कर जाते हैं कि कभी घर के अंदर पांच मेंबर है, सात मेंबर है, तीन मेंबर है, कभी ये बीमार कभी वो बीमार, एक बीमारी ख़त्म नहीं होती, इसे आगे दूसरी बीमारी फिर तैयार हो जाती है और परिवार पूरे का ध्यान उन बीमारियों से अलग हटकर किसी और काम में लगता भी नहीं है। तो इसके लिए अगर काफ़ी दिनों से आपके परिवार में बीमारी चल रही है या कोई बीमार है तो बीमारी का पता है तो तो डॉक्टर इलाज करने वाले हैं, करवा ले तो उसका इलाज हो जाएगा। अगर बीमारी का ही पता नहीं चल रहा है तो आप यह उपाय करें कि सात प्रकार के जो अनाज होते हैं एक एक मुट्ठी लेकर पानी में उबाल कर छान लें और उनको फिर पानी में उबले हुए अनाज को सिरांते रख कर यानी सिरहाने रख कर रात को, और वह सवेरे आप पशु पक्षियों को दे देवे, उसमें थोड़े तिल मिला ले, थोड़ी ये इलायची के दाने भी मिला के एक, एक दो इलायची के दाने मिलाकर वह पक्षियों को डाल देवे। यह क्रम कुछ दिन नित्य करे कि दो चार मुट्ठी सप्त दान का लेवें, भिजो देवें और अपने सिरहाने रख लेवें और सवेरे उठकर वो पक्षियों को दे देवें। तो आपकी जो बीमारी है वह निश्चित रूप से आपके लिए धीरे धीरे समाप्ति की ओर बढ़ना शुरू हो जाएगी। इसके अलावा मैं एक उपाय और बताता हूँ, जो चौथा उपाय है कि अगर विवाह के समय में आप चाहते हैं कि आपकी जो बहन है या आपकी जो बेटी है या आपके जो परिवार की महिला सदस्य है उसकी जो शादी हुई है वह आगे ससुराल में जाकर सुखी रहे और अपना सुख वैभव के साथ में जीवन जिए, प्रेम प्यार के साथ में जीवन जिए, हमेशा उसके जीवन में सुखों में बढ़ोतरी होती रहे और वह यश मान पद कीर्ति प्रतिष्ठा भी प्राप्त करें, यानी कि ससुराल वालों का मन जीत ले और ससुराल वाले भी आपके बहन की या बेटी की जिसकी आपने शादी की है उनकी तारीफ़ करें।
तो ऐसा करने के लिए जब लड़की विवाह के बाद में घर से विदा होती है तो आप एक लोटे में शुद्ध गुलाब जल ले लेवें या गंगा जल ले लेवें, उसमें थोड़ी सी हल्दी डाल देवें और एक पीला फूल भी डाल देवें, एक सिक्का भी डाल देवें उसके अंदर। और वह जो पानी है, जब वह लड़की आपकी ससुराल जाने के लिए बाहर निकलती है तो आप उसके आगे वह पानी फेंक दे तो उसका जो बच्ची का बहन का या बेटी का जो वैवाहिक जीवन है, वह आगे चलकर बहुत सुखी रहने वाला बन जाएगा। अब एक और उपाय देखते हैं, अंतिम उपाय, कि अगर आपके मन में हमेशा चिंताएँ रहती है या मानसिक परेशानियाँ बनी रहती है, यानी कहने का कई लोग तो ऐसे होते हैं कि चिंताओं को और परेशानियों को भी ऐसे हँसी खुशी में झेल जाते हैं, और कई लोग ऐसे होते हैं कि जो चिंताएँ नहीं करनी होती है उसको भी वो अपने दिमाग में ओढ़ लेते हैं और वो परेशानी को बढ़ा लेते हैं, मानसिक परेशानी को बढ़ा लेते हैं। ऐसे के लिए अगर आपके मन में चिंता और मानसिक परेशानी ख़त्म नहीं हो रही है तो आपको अपनी पहनी हुई चप्पल की एक पुरानी जोड़ी को किसी गरीब को दान दे देना चाहिए और हनुमान मंदिर में जाकर आप कुछ दिन तक नियमित पूजा करें और शनिदेव के मंदिर में जाकर भी पूजा कर सकते हैं या फिर पीपल या फिर शनि शमी का जो पेड़ होता है, आप उनका भी पूजन कर सकते हैं। इससे मानसिक शांति आपके कम हो जाएगी। अगर कुछ परेशानी ऐसी होती है जो कि बहुत पुरानी होती है और उसको पूरा करने के लिए मतलब कोई लक वो भी नहीं होता है, साधन भी नहीं होते हैं। अगर आपकी परेशानियाँ बहुत गहरी है और बहुत ही जटिल है तो आप अपनी जो कुंडली है वह किसी विद्वान ज्योतिषी से पहले बताएँ और कुंडली के आधार पर अगर आप इसका उपाय करेंगे तो निश्चित तौर से आपके जो परेशानी है उसका अंत होना शुरू हो जाएगा और आपको शांति और उस परेशानी से मुक्ति मिल जाएगी। आप हमेशा खुश रहेंगे। यह प्रयोग जो है वह प्रॉपर कुंडली के ग्रहों के हिसाब से करवाना आपको पड़ेगा। यह था आज यतिवाणी के अंदर पांच उपाय जो मैंने बताए। यह आप रविवार को भी कर सकते हैं, कभी भी जब आपको ज़रूरत हो, आवश्यकता हो तब भी आप कर सकते हैं। इसका लाभ आपको पूरा पूरा और पक्का मिलने मिलेगा, ऐसी ऐसा मेरा भरोसा है। अब देखते हैं बाकी बची हुई दो राशियाँ। तो इसमें सबसे पहले देखते हैं कुंभ राशि, कि कुंभ राशि का आज का दिन कैसा बीतने वाला है। कुंभ राशि के लिए आज का दिन उन्नति कारक बन गया है। आपका आलस और लापरवाही आज आपको हरा सकती है, लेकिन अगर आप थोड़ा सा भी जिम्मेदारी से काम करेंगे तो आज काफ़ी कुछ आप हासिल कर सकते हैं। नए लोगों से आज आपका संपर्क बढ़ेगा जो आगे चलकर लाभदायक सिद्ध होगा।
अब देखते हैं अंत में मीन राशि। मीन राशि के लिए आज का दिन अच्छे से बिताने की ज़रूरत है, क्योंकि आज अभी जो चंद्रमा चल रहा है वह आपके लिए अच्छा नहीं है। आपका मन बेचैन और कुछ उकड़ा उकड़ा रहेगा। मन को पूजा पाठ और मनोरंजन के काम में लगाकर आप अपने दिन को बिताने का प्रयास करें। वैसे आज आपको अपने स्वास्थ्य पर ध्यान देने की बहुत जो ज़रूरी आवश्यकता है। स्वास्थ्य में आपके कुछ भी गड़बड़ी हो तो आप लापरवाही ना करें। आज बाहरी खाने का त्याग करें, यह आपके लिए अच्छा रहेगा। यह था आज के दिन का पंचांग और बारह राशि का राशिफल। साथ ही आज मैंने राशिफल के बीच में यतिवाणी के अंदर पांच उपाय बताए हैं जो रविवार को आप कर सकते हैं या आवश्यकता के अनुसार जब ज़रूरत पड़े तब भी आप कर सकते हैं। कल फिर मैं आपको नए वीडियो में नए पंचांग और नए राशिफल के साथ में यतिवाणी में एक नए विषय पर जानकारी लेकर आपके सामने आऊँगा। तब तक के लिए जय जिनेंद्र।